किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। किसान साथियों, आज लॉकडाउन का बारहवां दिन है और मैं आशा करता हूं कि आप सब घर पर होंगे और सुरक्षित होंगे। किसान साथियों, बहुत से अमरूद की बागवानी करने वाले किसान आजकल अपनी सर्दियों की फसल लेने की तैयारी कर रहे होंगे। जैसा मैंने अभी पहली वीडियो में बताया था कि किस प्रकार हमने भी तैयारी शुरू की है, लेकिन मैं कई दिनों से इस विषय पर पढ़ रहा हूं और मैंने इस पर इसके जानकारों से बातचीत की है। तो मैंने ये सोचा है कि जो हम कार्य करते हैं उनको हमें थोड़ा समझना भी चाहिए कि वो कार्य हम क्यों करते हैं और जहाँ पर भी क्यों आ जाता है और कैसे आ जाता है, ये विज्ञान कहलाता है। तो इसी को देखकर मैंने ये विषय चुना है और इस सीरीज में हमने इसे नाम दिया है अमरूद की बागवानी सर्दियों की फसल भाग एक। इसमें हम बात करेंगे बहार नियंत्रण क्या है। अंग्रेजी भाषा में इसे Crop Regulation बोलते हैं। अब आइए हम इसको समझते हैं और इसके बाद जब हम कार्य करेंगे अपनी सर्दियों की फसल लेने का, तो आपको बहुत आनंद भी आएगा और आपको ज़्यादा किसी से जानकारी लेने की आवश्यकता नहीं। सबसे पहली बात है कि आप अमरूद में ये जानते हैं कि अमरूद में तीन बार फूल आते हैं। किसान साथियों, हमारे यहाँ तीन बार वर्ष में फूल आते हैं अमरूद पर। पहला फूल जो है ना, हम शुरू करते हैं हस्त बहार का। हस्त बहार जो हमें मार्च और अप्रैल की फसल मिलती है, उसमें फूल अक्टूबर और नवंबर माह में आता है, इसे हम बोलते हैं हस्त बहार। उसके बाद हमारे पास मार्च अप्रैल में फूल आता है, जिसकी तैयारी हम फरवरी से करते हैं, इसे बोलते हैं हम अम्बे बहार। और तीसरा फूल जो है ना हमारा जुलाई अगस्त में आता है, जिसके फल हमें नवंबर दिसंबर में मिलते हैं, सर्दियों में मिलते हैं, जिसे हम बोलते हैं मृग बहार। तो आपने ये तो जान लिया होगा कि अमरूद में तीन बार फल आते हैं। दूसरी अमरूद की एक खासियत ये है जो इसे दूसरे पौधों से बिल्कुल अलग बनाती है।
अमरूद में हमेशा जो नई शाखाएं निकलती हैं उन पर ही कल्ले आते हैं और उन कल्लों पर ही फूल बनते हैं। आप थोड़ा ध्यान से देखिए, थोड़ा अपवाद हो सकता है, जो भी नए कल्ले निकलते हैं उसमें जो एक पत्ती निकलती है, पत्ती, प्रत्येक पत्ती में एक जोड़ा होता है, दो पत्ती होती है, तो पहले जोड़े, दूसरे जोड़ा, तीसरे जोड़े से कल्ले निकलने शुरू होते हैं, फूल आने शुरू होते हैं, जो कलियां निकलती हैं। कभी भी उस डाल पर जिस पर पहली बार फूल आ गया उस पर कभी दोबारा फूल नहीं आएगा और इसीलिए amrood ki कटिंग करते हैं। ये तो हुई पहली बात। दूसरी बात यह है कि आपने कुछ बागों में देखा होगा कि कुछ लोग बरसात की फसल लेते हैं। क्या कभी आपने ये पूछा है कि आप बरसात की फसल जानबूझकर लेते हैं या मजबूरी में लेते हैं? मैंने एक दो बाग देखे ऐसे। एक मेरे मित्र हैं जो चौरा गांव के रहने वाले हैं सहारनपुर में, वो मुझे अपने बाग में ले गए, बहुत अच्छे किसान हैं, महक सिंह उनका नाम है। तो वहाँ पर मैंने देखा उन्होंने अमरूद की कभी कटिंग नहीं की थी और वो ये कह रहे थे मेरे से कि हम सिर्फ बरसात की फसल लेते हैं। मुझे उस बाग को देखकर बड़ा दुख हुआ। वहाँ जो उनके जो प्रबंधन करने वाले थे, जिनको बाग बेचा हुआ था, उन्हें उसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी, जबकि वो तीस वर्ष से यही काम कर रहे थे। मैंने उनसे सिर्फ एक सवाल पूछा था कि क्या आप मुझे ये बता सकते हैं कि अमरूद में कहाँ पर खाद लगाया जाता है अमरूद के पेड़? वो उसका उत्तर नहीं दे सके। ये तो भूल जाइए क्या खाद लगाना है, क्योंकि जो उन्होंने कभी अपने दादा परदादा से सीखा होगा उसी काम को करते हुए वो आ रहे थे। और जो काम हम एक लीक पर चलकर करते हैं उसमें कभी तरक्की नहीं हो सकती। आपको हर कार्य को करते हुए ये सोचना चाहिए कि मैं इस कार्य को क्यों कर रहा हूँ, क्या इस प्रकार क्यों कर रहा हूँ, क्या इसे मैं और अच्छी तरीके से कर सकता हूँ जिसमें समय कम लगे, जिसमें हमारा थोड़ा खर्चा कम आए और मेरी फसल ज़्यादा हो। यही विज्ञान है, इस बात का ध्यान रखिए। अब आपने अगर देखा होगा, दूसरा गांव में गया, एक गांव है खेड़ी, खेड़ी गांव है, त्यागियों का गांव है देवबंद के पास में। वहाँ पर उन्होंने मुझे बाग दिखाया। वहाँ पर भी जो उसके प्रबंधन करने वाले थे, जिन्होंने बेचा हुआ था, वो कह रहे जी इसमें सर्दियों में फल नहीं आता। मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ ये बात सुनकर।
तो उसके जो मालिक थे वो हमारे जानने वाले हैं, उन्होंने मेरे से कहा कि आप बताओ इसमें क्या करना चाहिए कि हमें सर्दियों के फसल फल मिले। मैंने कहा आपको थोड़ा बुरा भी लगेगा और आप कर भी नहीं सकते। कह रहे क्या? मैंने कहा सबसे पहला काम ये करिए, ये जो दो तीन आपके बैठे हैं इनको बाहर निकाल दीजिए, अगले साल से इन्हें मत दीजिए। और दूसरा, इसमें थोड़ा कटिंग करिए, धीरे धीरे करिए, बहुत बड़े हो चुके हैं, इतने बड़े अव्यवस्थित रूप से पेड़ हो जाते हैं कि उनमें ज़मीन में धूप तक नहीं लगती। और जब पेड़ों के अंदर धूप नहीं आएगी, जहां फल लगे हुए हैं, तो वहां पर बीमारियां भी आएंगी और फल भी ठीक प्रकार से नहीं अच्छा बनेगा। ये तो हुई एक बात। एक बात और है कि आपने ध्यान दिया होगा, ये अब की बार देखना आप कि बरसात में यानी जो मार्च अप्रैल में फूल आते हैं उनकी मात्रा जुलाई अगस्त में आने वाले फूलों से लगभग दोगुनी होती है। ऐसा क्यों है? क्या यही कारण है कि लोग बरसात की फसल नहीं लेते हैं और वो नहीं ले पाते? हाँ, ये भी एक कारण है। और दूसरा कारण ये है कि इसमें अधिक फूल लाने से वो ये सोचते हैं कि फसल अधिक मिलेगी, इसलिए बरसात की फसल ले लेते हैं, और जब बरसात की फसल ले ली तो सर्दियों की फसल नहीं ले सकते। अब इसमें समस्या क्या है, क्यों आते हैं ज़्यादा, जरा इस चीज़ पर हम विचार करते हैं। आपने देखा होगा जो उत्तर भारत है वहाँ पर सर्दी काफ़ी पड़ती है, और जो सर्दी के मौसम में है, ये चूँकि उष्ण कटिबंधीय पौधा है जो थोड़ा गर्मी थोड़ी सर्दी भी चलती है, लेकिन अधिक सर्दी नहीं चलती। हमारे यहाँ टेम्परेचर दो तीन डिग्री तक हो जाता है। सर्दियों में अक्सर कर उत्तर भारत में और थोड़ा मध्य भारत में पौधों की बढ़वार रुक जाती है। जब पौधों की बढ़वार टेम्परेचर यानी तापमान कम होने से रुक जाएगी तो जो पौधों को ऊर्जा मिल रही है ज़मीन से वो कहाँ जाएगी? क्या कभी सोचा है आपने? ये पौधों का एक गुण है जो कि वो इस ऊर्जा को अपने तनों में और शाखाओं में संचयित कर लेते हैं, यानी इकट्ठा कर लेते हैं। और जब वसंत ऋतु का मौसम आता है, जब वसंत ऋतु का मौसम आता है, भर आता है, तो थोड़ी गर्मी आती है मौसम में और हम थोड़ा पानी वानी भी लगा देते हैं, तो पौधा अचानक से जाग जाता है। ये जो पौधा अपनी एनर्जी को, जो ऊर्जा को संचयित करता है, इस अवस्था को पौधे की सुसुप्ता अवस्था कहते हैं। यानी इसमें पौधा भोजन अपनी शाखाओं में, टहनियों में इनको एकत्रित कर लेता है, संचयित कर लेता है। और जब आप वसंत ऋतु आएगी तो उस टाइम ये सारी ऊर्जा नए कल्लों के रूप में निकलेगी और कल्ले बहुत ज़्यादा आएंगे। और जितने भी कल्ले आएंगे, जब ज़्यादा कल्ले आएंगे तो आपके फूल भी है, वो कलियां भी ज़्यादा आएंगी, और जब ज़्यादा कलियां आएंगी तो फूल भी ज़्यादा आएंगे। तो क्या कारण है कि लोग अधिकतर जो भी बागवानी करने वाले किसान हैं वो सर्दी की फसल लेना पसंद करते हैं। अब हम इस चीज़ को देखते हैं। बरसात के मौसम में फल तो अधिक मिलेगा, लेकिन मॉइस्चर अधिक होने के कारण और इसमें फल मक्खी का प्रकोप बहुत अधिक मिल होता है, जिससे फल बहुत ख़राब होते हैं। आप ये मानकर चलिए कि 25% कम से कम आपके फल ख़राब हो जाएंगे। ये है पहला कारण। दूसरा कारण क्या है कि फलों में स्वाद नहीं होता। और तीसरा कारण ये है कि फल जो है ना ज़्यादा बड़े नहीं हो पाते, छोटे हो पाते हैं। और जब इनमें स्वाद नहीं होता और छोटे हो जाते हैं तो इनका बाजार में मूल्य भी अच्छा नहीं मिलता, लोग कम पसंद करते हैं। इसलिए जो आपकी बचत होती है वो उतनी नहीं होती, जबकि फल आपके पास बहुत अधिक आया हुआ है। मुझे उम्मीद है कि आप ये बात समझ गए होंगे। अब सर्दी का मौसम देखिए। सर्दी की जो फसल है उसे हम मृग बहार बोलते हैं। इसके लिए हमें अप्रैल 20 अप्रैल के बाद, यानी अप्रैल के अंतिम सप्ताह और मई के 15 मई तक, दूसरे सप्ताह तक हमें इसका प्रबंधन करना होता है। यानी हम पौधे में कटिंग करेंगे, जिसकी चर्चा वो क्या प्रबंधन होंगे वो चर्चा हम अगले वीडियो में बताएंगे। लेकिन यहाँ ये समझने की ज़रूरत है, आवश्यकता है आपको कि सर्दी के फसल हम इसलिए लेते हैं कि उसमें फूल तो बरसात के मुकाबले कम आएंगे, और जब कम आएंगे तो फल भी कम आएंगे। इसका फल मीठा होगा, फल अच्छा सुंदर होगा, फल बड़ा होगा और फल में बीमारी भी बहुत कम आएगी। तभी आपने देखा होगा कि सर्दियों में लोग कहते हैं कि अमरूद को गरीबों का सेब बोलते हैं। और कभी-कभी क्या हमेशा देखिए कि सेब से अधिक कीमत अमरूद की होती है सर्दियों में, और बड़ा स्वादिष्ट होता है। तो ये कई ऐसे रिसर्च पेपर हैं जो अनुसंधान के प्रपत्र हैं, मैंने देखे हैं, जिन्होंने ये सिद्ध किया है कि आप अगर सर्दियों की फसल लेते हैं तो बचत अधिक होती है। अब हम इस फसल को कैसे लें, इसके लिए हमें दो काम करने पड़ेंगे। एक तो ये करना पड़ेगा कि हमें उचित तरीके से प्रबंधन करना पड़ेगा, और दूसरा ये है कि हमें अपनी बरसात की फसल को रोकना पड़ेगा। ये जो हम बरसात की फसल को रोकते हैं इसे कहते हैं फसल नियंत्रण, यानी क्रॉप, इसको कहते हैं इसको कहते हैं Crop Regulation यानी बहार नियंत्रण। बहार नियंत्रण का मुख्य उद्देश्य ये होता है कि जो हमारी इच्छा के विरुद्ध फसल हो रही है, जो प्रकृति देती है, जैसे हमारी बरसात की फसल है, उसमें जो कल्ले फूट रहे हैं उनको न आने दे, या जो आना शुरू हुए हैं उनको रोक दे। जब उनको रोक देंगे तो जो ऊर्जा कल्लों और फूल फलों में जानी है वो ऊर्जा हमारी पौधे में रुक जाएगी, और जब वो रुक जाएगी तो हम एक निश्चित समय पर उसकी कटिंग करेंगे और नए कल्लों का सृजन करेंगे, जिससे कि हम अपनी मृग बहार लेंगे, यानी कि सर्दियों की फसल लेंगे। इस कार्य को आप देखेंगे कि हम बरसात की फसल रोककर सर्दियों की फसल ले रहे हैं, यानी दो फसलों में हम एक नियंत्रण कर रहे हैं, यानी उस पर हम ये कह रहे हैं कि हम ये नहीं लेते, ये फसल लेंगे। इसी को हम फसल नियंत्रण कहते हैं, यानी Crop Regulation कहते हैं कि जब हम अपनी इच्छा अनुसार किसी भी मौसम की फसल ले लें, उसी को हम फसल नियंत्रण यानी Crop Regulation कहते हैं। मुझे उम्मीद है ये बात आपके समझ आई। अब इसको कैसे लेते हैं? इसके लिए हमें एक निश्चित समय पर पौधे के अंदर पानी बंद करना पड़ता है। आप जानते हैं कि पौधे में दो तरह की जड़ें होती हैं, एक होती है प्राथमिक जड़ें, एक होती है द्वितीय जड़ें। एक जड़ें जो नीचे जाती हैं, जो सपोर्ट करती हैं। आपने देखा होगा कि मैं बार-बार ये कहता हूं कि तने के चारों ओर कुछ जगह छोड़िए। क्यों कहता हूं मैं ये, कभी सोचा है आपने? यहाँ पर उसकी प्राथमिक जड़ें होती हैं जो पौधे को सहारा देती हैं। उसमें जैसे जैसे पौधा बड़ा होता है उसका आकार बढ़ता चला जाता है। तो मैं कहता हूँ छः इंच से लेकर वो आकार एक मीटर तक हो सकता है पौधे के चारों ओर। उसके बाद जहाँ तक पौधे का छत्रक होता है वहाँ तक द्वितीय जड़ें होती हैं, जिन्हें हम गांव में सीधा कहते हैं कि जाला है। ये बहुत बारीक बारीक जड़ें होती हैं। जो पौधा खाद और पानी द्वारा जो भोजन लेता है वो इन्हीं जड़ों के माध्यम से लेता है। तो एक फसल लेने के लिए हम क्या करते हैं कि उन जड़ों को वहाँ पर मिट्टी को अच्छी गहरी गुड़ाई कर देते हैं तीन चार इंच की, जिससे वो जड़ें कट जाती हैं। और जब जड़ कट जाती है तो पौधे में भोजन जाना बंद हो जाता है और जो भोजन है उसको वो संग्रहित कर लेता है। अब जब हम एक समय पर, वो मैं सब अगली वीडियो में बताऊंगा, जो हम एक समय पर जब हम उसमें पानी देंगे तो पौधा अपनी सुसुप्ता अवस्था यानी नींद की अवस्था से जाग जाएगा और उसे पता चल जाएगा कि अब तेरा उठने का समय हो गया है और अब मुझे अपने काम पर लगना है। और पानी मिलते ही वो तुरंत जो है ना हम अपना नए कल्ले सृजन करना शुरू कर देगा और जिन पर हमको फूल मिलेंगे।
इस प्रकार हम बहार नियंत्रण करते हैं। ये पानी रोककर जो हम जड़ें सुखाते हैं और पौधे को ये महसूस कराते हैं कि आप सुसुप्ता अवस्था में आ जाइए, इसको हम पौधे को ताव देना भी कहते हैं, यानी स्ट्रेस मैनेजमेंट भी कहते हैं, स्ट्रेस प्रबंधन, यानी इस पौधे को ताव देना। और ये ताव देना ज़रूरी होता है पौधे को बताना कि हम आपसे एक समय पर फसल लेंगे, इसलिए अब आप आराम कर लीजिए, और उसके बाद अच्छी तरह होता है। तो किसान भाइयों, ये था मेरा आज का फसल नियंत्रण पर मेरी वीडियो, जिसे हम Crop Regulation बोलते हैं। अब आप समझ गए होंगे कि Crop Regulation क्या है। एक बार फिर इसको सारांश में बताता हूँ कि जब दो या तीन फसलों में से हम किसी एक को या दो को रोककर एक फसल लेते हैं तो उसकी जितनी भी उत्पादन क्षमता है वो दूसरी फसल में आ जाती है। ये अनुसंधान प्रपत्रों में सिद्ध किया गया है कि अगर आप बरसात की फसल रोक देंगे तो आपकी सर्दियों की फसल में वृद्धि होगी, और चूंकि सर्दियों की फसल अच्छी होती है इसलिए आपकी बचत भी अच्छी होगी। ये मैं नहीं कह रहा है, ये अनुसंधान कह रहा है। इसी के साथ खुश रहिए, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, और मैं विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।